देखिए 16 December 2021 को CTET का पहला exam CBT based computer based testing हुआ है तो यह candidate जाना चाहते हैं कि computer based का experience क्या रहा उनके लिए ज्यादा जुरूरी है जिन्होंने पहले CBT based exam नहीं कोई दिया हुआ तो वो एक anxiety रहती है तो वो anxiety अगर manage नहीं आप करते तो naturally है कि आपकी performance पर effect पड़ेगा दो चार पांच marks हम खो लेते हैं इसके regarding मैंने आज पहले दिन जो candidates का interview किया उन पें से तीन effect आपके तीन division की है वीडियो जो बना रहा हूँ तो first जो सीधी साधी है कि 16 December को first paper हुआ बहुत अच्छा हो गया time पर complete हो गया first paper है जो fifth level के जो teacher बनना चाहते है ठीक यह आपको पता है second level का जो paper है उसके लिए problem आ गई जलंदर में यह नहीं पता कि सभी center में यह हुआ है लेकिन क्योंकि इनका paper wait करते रहे server down हो गया लेकिन computer operate नहीं हो सके तो wait करते रहे आदा गेंटा एक गेंटा डेड़ गेंटा टाइम इतना बीत गया कि यह paper ultimately cancel नहीं कहा सकते आज के दिन का cancel हो गया है लेकिन यह postpone समझा जाए कि यह postpone हो गया है ऐसी क्योंकि new experience है अभी कितने दिनों यह चलना है cbt based large number of candidates है तो यह problem next time आ सकती है that is why अपनी जो preparation है continue रखें इसके इलावा दूसरा video बना रहा हूँ वो आपके लिए ज्यादा important है कि उनका experience paper का कैसे रहा जो एक paper हो चुका है candidates का और उसमें से question कैसे आए यह देखना जरूरी नहीं है उससे हम learn क्या कर सकते हैं कि हम next अपने paper पर जा उसके बाद के paper पर apply कर सकें कुछ ऐसा analysis करके next video मै रहा रहा हूँ analysis of paper 1 16 December 2021 आपको उसको share कर सकते हैं देख सकते हैं साथ में उसके मैं साथ यह बताऊंगा को जो central question रहे हैं वो उसकी एक दो video बनाऊंगा कि दिखाऊंगा आपको उसके base पर आप next question जो कल परसों आपका जब भी बारी आती है exam की तो वो solve कर सको बड़ी brief में आपको बस कुछ scene दिखाऊंगा जिसको आपने सामने रखना है और आप teaching aptitude के related कोई भी question हो तो solve कर सकते हूँ ठीक है तो देखिए next video कोई क्वारी हो क्वेंट हो अब please comment box में जरूर लिखिए thank you